आज हम जो टॉपिक देखने वाले बहुत ही ज़्यादा रिलेटेबल है तो इसी कंसेप के साथ मैं यहाप आए हूँ कि कुछ नया सीखते है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनका एक प्राब्लम होता है यह उनका सेल्फ बिलीफ होता है खुद पर जो विश्वास होता ना बहुत कम होता है अगर मुझे एक सेल्फ बिलीफ थोड़ा सा कम है मुझ में तो कहीना कहीं वो रिफ्लेक करता है मेरे वोक में मेरे एटिट्यूड में, मेरे बॉडि लैंग्वेज में एड आपके जो सिल्फ ग्रोथ होती है वो कहीना कि एक कम बढ़ जाती है अगर आपके लाइफ में जो सल्फ बिलीफ है अगर वो टॉप पे है, वो टॉप पे है तो आप एक इमयरजिन कर सकते हो आपके life में अगर आपका self-belief बहुत अच्छा है तो सो आज हम इसी पर बात करने वाले कि हमारा self-belief कैसे का बढ़ाने है बट सबसे पहला question कि self-belief कम क्यों हो जाता है कि मिन सब खुद पर doubt लेना क्यों start करते हैं there are so many reasons पहला ये भी हो सकता है कि हमारे कुछ past experiences ऐसे रहा हो कि जहाँ पे हमने एक work किया है जो कि properly हुआ नहीं है इसके बाद जो हमें feedback आया है वो थोड़ा wrong था या फिर हो सकता है जो हमारा mind है थोड़ा सा mind पे focus करते हमारा mind कैसे work करता है जो हमारा mind है वो protection mechanism पे work करता है यह यह नहीं देखता है अगर मैं यह काम करता तो इससे मुझे output क्या मिलेगा क्या अच्छा output होगा बड़ इससे पहले वो सोचना start कर देता है कि इससे क्या क्या चीज़ है जो बुरी हो सकती है एक example लेते है कि अगर मैं आपको बोलो कि बंजी जंपिक करना है तो आप यह नहीं सोचो कि वहापे कितना मज़ा हैगा उस experience के बाद मुझे क्या क्या सिखने के लिए मिलेगा आप सब सब बहले यह सोचोगे कि यहास अगर गिर गया तो मैं तो गया जो हमारा mind होता है वो protection mechanism पर work करता है means हमें वो खुछ से protect करता है अगर कोई भी चीज अगर ऐसे लग रहा है उन्हें कि हम पर वो हावी हो सकती है या फिर हमें कोई harm हो सकता है तो वैसे जगा पर वो हमें उस काम को करने के लिए रोग देता है वही एक चीज होती है जिससे हमारा जो self-belief है वो कहीं न कहीं कम हो जाता है दूसरी चीज है आती है हमारा जो mind हो change को accept करने के लिए थोड़ा सा थोड़ा सा slow होता है अगर हम इसके practice करें तो definitely होता है पर एक छोटी सा example लेते हैं अब आप सभी लोग मेरे साथ एक exercise कर सकते हैं अभी मैं clapping कर रहा हूँ 1, 2, 3, 4 यो जो मेरा right hand है वो उपर रहेगा और जो मेरा next hand है वो जो रहेगा वो नीचे हैं अगर same technique मैं अगर थोड़ा सा ultra दरीके से करता होगी कि मैंने consider करते हैं कि left hand जो है उसको उपर रख दिया and right hand अगर मैं नीचे करता हो तो I feel little bit uncomfortable right, it's a small change बहुत ही छोटा change है बट आप एक difference देख सकते हो दोनों माइन में आप चेक करोगी कि थोड़ा सा uneasy feel होगा that is the only reason कि हमारा self belief हमें force करना पड़ता है खुद को इसको लाइक बनाना पड़ता है ऐसे कुछ events करने पड़ेंगे आपको ऐसे कुछ habits develop करने पड़ेंगे जिससे आपका self belief जो है वो peak पे रहेगा so start करते हैं कि self belief को develop कैसे करना है how to develop your self belief सबसे पहले चीज the taking initiative अगर आप कोई भी चीज अगर कर रहे हूँ वहाँ पे initiative लेना हमें पड़ेगा अगर आपको ऐसा challenge आता है consider करते कि आप एक class में बैठे हो कि जहाँ पे almost let say 100 students बैठे हैं आपको एक task दिया गया है कि आगे जाके बोलना है तो अगर आपको आपको self belief बढ़ाना है तो आपको एक्शन लेना पड़ेगा आपको initiative लेना पड़ेगा कि मैं यहाँ से उठके आगे जाओगा और बोलू हो सकता है वहाँ पे जाने के बाद आपको कुछ भी ना है बट यह matter नहीं करता है क्योंकि आप उन 99% लोगों में से नहीं हो जिनोंने initiative लिया है नहीं है You are the first person who I have taken initiative and वो आगे जाके बोलेगा तो हमें थोड़ा positive way में सोचना है First thing is taking initiative अगर आप initiative लेते हो तो आपका self belief बहुत अच्छा बढ़ेगा Second thing, small targets, steady progress Yes, अगर आपको बहुत बड़ा goal achieve करना है तो आपको इसके छोटे-छोटे parts बनाने पड़ेंगे एक imagine कीजिए अगर आपको एक दिन में काम करना है लेटे से कि 10 दिन में आपको 100 push-ups करना सीख जाना है तो हम क्या करेंगे? उस 100 को daily basis पर 10-10 करना start कर देंगे तो automatically 10 दिन में 100 push-ups हो जाएंगे बट मैं अगर यह सोचता हूँ कि एक दिन से start करके 100 finish कर देता हूँ किसी-किसी के लिए possible है बट किसी-किसी के लिए कि वो 10 करने भी बहुत difficult होंगे आपको यह चीज़ करना है कि पहले दिन एक करके देखो दूसरे दिन दो करके देखो तीसरे दिन इसका जो count है उसको मैंने बढ़ा दिया मैंने क्या किया मेरे लिए small targets बनाया है अब और एक example लेता हो अगर फिलाल मैं नागपूर में अवलेपल हो अगर मुझे नागपूर से 100 km अवे जाना है और रात का टाइम है तो जब हम यहाँ से निकल थे तो मुझे डारेक 100 km पर जो गाव है या फिर मैं जहाँ पर जाना चाहता हो वो तो डारेक नहीं देखेगा हम ही क्या गरना है जो भी हमारा light शो करेगा जहां तक शो करेगा मिन short distance होता है वो वहाँ पर जाने के बाद मुझे आगे का रास्ता देखेगा वहाँ पर जाने के बाद और आगे का रास्ता देखेगा यही चीज आपको focus करना है इसी चीज पर focus करना है कि small small targets बनाओ आपका जो progress रहेगा वो steady रहेगा आपका जो big achievement है या फिर big target है वो एक दिन अचीव हो जाएगा and small targets होने का सबसे बड़ा advantage यह होता है कि जैसे आप small small चीज़े करते रहते हो आपका जो self confidence है वो बढ़ते रहता है आपका self belief जो है वो बढ़ते रहेगा and what I want is कि आप सभी का self belief एकदाँ strong हो आते third point पे removing negativity from your life मैं ये चीज़ हमेशा है बोलता रहता हूँ कि अगर आपके life में ऐसे लोग है कि जो आपको कोई value provide नहीं कर दे है या फिर ऐसे लोग है कि जो आपको means हर बार negative thoughts देते है या फिर negative suggestions देते है तो उनसे थोड़ा दूर रहना start कीजिए positivity का हमारे life में होना बहुत ज़दा important है अगर आप चाहते हो कि आपको कुछ नया अचीव करना है अगर आपको कुछ extreme अचीव करना है आपके जो goal से वो अचीव करना है तो आपको negativity को थोड़ा दूर रखना पड़ेगा अपने thought भी सुना होगा कि अगर आप जैसे लोगों के साथ surrounding रहते हो वैसे आपका nature बन जाता है वैसे आपके habits बन जाती है और आपके habits ही आपको successful बनाएगी तो आपको negativity को remove करना है इसके लिए मैं आपको कुछ tips भी दे सकता हूँ इसका first thing is mobile mobile पे आप इतने सारे अच्छे-चे podcast इतने सारे mind thoughtful फूल से भरने वाले ऐसे इसे ही अच्छे-चे podcast अवेलेबल होते है अच्छे-चे information अवेलेबल होते है वो grasp कीजिए books पढ़िए books is the one of the thing जिस पे आप invest कर सकते हों now, मेरा जो चौथा point है वह ही है invest, invest on yourself किस में invest करोगे? things में? no clothes में? no see, यह सब चीजों तो आप खरीद ही सकते हो it's not a big deal अगर एक है या मेरे पास 10 है doesn't matter but अगर मेरे पास skills एक ही है एक ही skills के साथ मैं आज भी compete कर रहा हूँ दुनिया के साथ और वो भी दो साल बाद भी मैं same skills लेके आगे जा रहा हूँ no you need to at least learn 3 to 4 no new skills अगर मैं आपको कहूँ कि मैं पूराना camera लेके आपके पास आया और उसमें मैं photos निकान लेके लिए बूलूँगा आपको आपके पास वो बहुत अच्छी skills है वो जो camera है वो आपको बहुत अच्छे से handle करना आता है बट अभी उस camera के कोई यूज नहीं है वो अभी के generation में अभी के time में कोई यूज नहीं है तो ऐसे skills को learn करना start कीजे जहाँ पे आपको in future बहुत जादा यूज आएगा है जैसे कि एक दो examples बता देता हूँ communication skills, leader skills आप सीख सकते हो आपको को specific domain है उसमें थोड़ा सा कुछ नया सीख सकते हो अगर आपको लग रहा है digital marketing वहाँ पर जा सकते हो अगर आपको लग रहा है कि आप mechanical engineering वाले हो या फिर electrical वाले हो या फिर civil वाले हो related all the softwares and कुछ-कुछ जितने भी नए चीज़े आप सीख सकते हो उन सभी चीज़ों पर आपको focus करना है believe that you are already there yes अगर मुझे एक अच्छा speaker बनना है तो मैं आज से believe करना start कर दूँगा yes मैं वो person हूँ कि जो आगे में जाके stage पर बड़े-बड़े stage पर जाके बात करूँगा right in the front of later say 10,000 people मैं वाप पर जाके speech दे रहा हूँ right imagine कीज़े अगर आपका ऐसे fantasy देखे आपके life भी कि जो आपको बहुत अच्छे means you want that thing अगर ये life में हो जाया है ना तो मज़ा जाएगा believe कीज़े कि वो आपके पास है you can see the drastic change में ये भी नहीं बूलोगा कि दो दिन लगेंगे तीन दिन लगेंगे no it's instant अगर आप अभी start करते हो ना believe करना yes I am talking in the front of later say 5000 people you can see the difference between these two okay पहले आपका जो एक energy level रहेगा that will be different you will feel that positivity in you आप एक positivity feel करोगे इसी energy के साथ आप इस पर work कर सकते हो आपका जो self-belief है वो बहुत बड़ेगा so these five points from my side to increase your self-belief आपका self-belief को बढ़ाने के लिए आपको ये 5 चीज़े आप ट्राइ कर सकते हो and if you need any help related to any topic you can suggest me in this comment box hope you are learning something new so if you want to learn something new please do subscribe to my youtube channel and for the more videos please tune to my channel and it's I will be happy to help you thank you so much guys stay at home stay safe